नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज सात जून सोमवार शाम सात बजे rajasthan की खास खबरें। भरतपुर के सर्कुलर रोड पर चार भतीजों ने एक महिला पर आज सुबह तेजाब फेंक दिया, जिससे महिला पीछे से बुरी तरह झुलस गई। हमले में उसका बेटा बच गया। महिला को जिला आर बी एम अस्पताल लाया गया, जहां उसका इलाज जारी है। महिला ने अपने जेठ के बेटों पर हमला करने का आरोप लगाया है, जिन्हें पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। पीड़ित इकतीस वर्षीय रेखा ने बताया कि सुबह वह अपने इलाज के लिए जिला आर बी एम अस्पताल आ रही थी, तभी पीछे से बाइक पर चार युवक आए और उन्होंने मुझ पर तेजाब फेंका और भाग गए। स्थानीय लोगों ने उसे जिला आर बी एम अस्पताल पहुंचाया, जहां उसका इलाज जारी है। रेखा ने बताया कि वह कुम्हेर थाना इलाके के नगला मांझी गांव की रहने वाली है। उसके पति सोहन सिंह का देहांत साल दो हज़ार बीस में हो गया था। रेखा का छह साल का बेटा है और एक बेटी है। पति की मौत के बाद उसके जेठ होतीलाल महेंद्र उसे जमीन जायदाद हड़पने के लिए परेशान करने लगे। उसने कुम्हेर थाने में शिकायत की, लेकिन पुलिस ने उसके जेठ और उनके चारों लड़कों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की। इस पर वह भरतपुर आ गई। उसके बावजूद जेठ और उनके लड़के उसे जमीन नाम करने और दो लाख रुपए देने की धमकियां देने लगे। पुलिस मामले की जांच कर रही है। पंजाब के मलोट में हाल ही में एक व्यवसायी से लॉरेंस बिश्नोई के नाम पर डेढ़ करोड़ रुपए की फिरौती की मांग के मामले में पुलिस ने मास्टरमाइंड और उसके साथी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। नतीजतन मामले में नामजद चारों आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। इससे पहले पुलिस ने फिरौती की रकम लेने आए दो आरोपियों को गिरफ्तार किया था। दरअसल चौबीस मई को शहर के एक कारोबारी से गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई के नाम पर डेढ़ करोड़ रुपए की फिरौती मांगी गई थी। इसके बाद आरोपियों ने मांगी गई राशि को दूसरी बार कार में डालकर बठिंडा रोड पर भिजवाने को कहा। श्री मुक्तसर साहिब की पुलिस पार्टी ने जाल बिछाकर दो आरोपियों गुरमेल सिंह मिस्त्री और रमन बावा को गिरफ्तार किया था। आरोपियों ने पूछताछ में पुलिस को बताया कि मामले का मास्टरमाइंड लखवीर सिंह लक्की व गगन मलूजा था। सी आई ए स्टाफ और मलोट पुलिस की एक टीम ने लक्की और गगन को भी गिरफ्तार कर लिया। रेप के मामले में सजायाफ्ता डेरा सच्चा सौदा प्रमुख गुरमीत राम रहीम सिंह कोरोना की बीमारी से जूझ रहा है। तबीयत बिगड़ने पर डेरा प्रमुख को सुनारिया जेल से पहले रोहतक पी जी आई और फिर उसके बाद गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल लाया गया, जहां उसका इलाज चल रहा है। अस्पताल में भर्ती डेरा प्रमुख राम रहीम से मिलने के लिए सोमवार को हनीप्रीत अस्पताल पहुंची। जानकारी के मुताबिक हनीप्रीत सुबह करीब साढ़े आठ बजे गुरुग्राम के अस्पताल पहुंची। हनीप्रीत ने राम रहीम को अटेंडेंट के तौर पर अपना कार्ड बनवाया। अटेंडेंट के तौर पर कार्ड बनवाने के साथ ही हनीप्रीत के हर रोज राम रहीम से मिलने के उसके कमरे तक जाने का रास्ता साफ हो गया है। अस्पताल की ओर से बनाया गया यह अटेंडेंट कार्ड पंद्रह जून तक वैध है।
करौली जिले के हिंडौन थाना क्षेत्र के डिडोरा गांव में संदिग्ध अवस्था में महिला की मौत होने की जानकारी सामने आई है। सूचना पर पहुंची पुलिस ने विवाहिता के शव को अस्पताल की मोर्चरी में रखवाया है। पुलिस ने बताया कि पीहर पक्ष ने पति द्वारा पत्नी की गला दबाकर हत्या करने का आरोप लगाया है। विवाहिता का टोडाभीम थाना क्षेत्र के बोल गांव से चार वर्ष पूर्व विवाह हुआ था। मेडिकल थाना बोर्ड महिला सरोका जाटव का पुलिस ने पोस्टमार्टम करवाकर शव परिजनों को सौंप दिया। सुरोड थाना पुलिस मामले की जांच कर रही है। आसाराम व नारायण साईं ने इलाज के लिए लगाई गई याचिका को वापस ले लिया है। मिली जानकारी के अनुसार आसाराम के बेटे नारायण साईं की याचिका पर कोर्ट ने मामले की सोमवार को सुनवाई हुई है। सुनवाई के दौरान नारायण साईं ने अपनी याचिका विड्रॉ कर ली। आसाराम बापू और नारायण साईं दोनों ने याचिका वापस ले ली। बता दें कि आसाराम के इलाज को लेकर यह याचिका लगाई गई थी। राजस्थानी की राजधानी जयपुर से बड़ी खबर सामने आई है। जानकारी के अनुसार देर रात युवती के साथ गैंगरेप हुआ है। घटना जिले के भंकरोटा थाना इलाके की बताई जा रही है, जहां पार्टी से आ रही युवती को दोस्त ने अजमेर रोड पर छोड़ा था। तभी कार सवार युवकों ने युवती को लिफ्ट देने के लिए कार में बिठाया और सुनसान जगह ले जाकर गैंगरेप किया। पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। श्रीगंगानगर जिले के हनुमानगढ़ मार्ग स्थित नाथावाली के पास बारामासी नहर में आज सुबह एक युवक गिर गया। इसकी सूचना मिलने पर सदर थाना पुलिस और गोताखोरों की टीम मौके पर पहुंची। समाचार लिखे जाने तक इस युवक की तलाश की जा रही थी। पुलिस ने बताया कि चूनावड़ निवासी पच्चीस वर्षीय दीपक कुमार चार ई में अपने कुछ साथियों के साथ रह रहा है। वह सुबह अपने साथियों के साथ शौच करने के लिए गया था। उसी दौरान वह बारामासी नहर में पानी पीने के लिए उतरा तो अचानक उसका पांव फिसल गया। पुलिस ने बताया कि दीपक कुमार मजदूरी का कार्य करता है। गोताखोर उसकी तलाश कर रहे हैं। वहीं चूनावड़ पुलिस ने भी नहर में तलाशी अभियान चलाया है। रेप पीड़िता से रिश्वत के रूप में उसे शारीरिक संबंध बनाने की मांग करने वाले बर्खास्त आर पी एस अधिकारी कैलाश बोहरा को हाईकोर्ट से राहत नहीं मिली है। जस्टिस पंकज भंडारी ने कैलाश बोहरा की जमानत याचिका खारिज कर दी। बता दें कि जयपुर कमिश्नरेट में महिला अत्याचार अनुसंधान यूनिट में तैनात रहे ए सी पी कैलाश बोहरा को भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की टीम ने युवती से रेप के प्रयास में चौदह मार्च को गिरफ्तार किया था। झालावाड़ जिले के रायपुर थाना क्षेत्र के कचराखेड़ी गांव के पास ट्रॉले में रखी एल एन टी मशीन बिजली की हाईटेंशन लाइन से टकरा गई। हादसे में करंट की चपेट में आने से ट्राला चालक की मौत हो गई, वे एक अन्य गंभीर घायल हो गया। रायपुर थाना अधिकारी इस्लाम अली ने बताया कि कुछ लोग एक ट्राले में एल एन टी मशीन रखकर ले जा रहे थे। इसी दौरान कचराखेड़ी गांव के पास ऊपर से गुजर रही बिजली की हाईटेंशन लाइन से एल एन टी टकरा छू जाने से पूरे ट्रॉले में करंट फैल गया और उसके निचले हिस्से में आग लग गई। हादसे में गंभीर रूप से झुलसे ट्रॉला चालक की मौके पर ही मौत हो गई।
उदयपुर जिले के मावली के खेमपुर की भागल में एक युवक ने फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली। जानकारी के अनुसार युवक ने अपने ही खेत पर पेड़ पर फंदा लगाकर आत्महत्या कर ली। मौके पर ग्रामीणों की भीड़ उमड़ गई। ग्रामीणों ने पुलिस को सूचना दी। मावली थाना पुलिस मौके पर पहुंची और शव को मोर्चरी में रखवाया है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है।
ताज़ा तरीन खबरों के लिए fighter news को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई न्यूज़ अपडेट होते ही आपके फ़ोन की घंटी बज जाए।
Once again.